नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और स्वागत है आपका बेस्ट Fact Fair में। दोस्तों, आपने ये सुना होगा कि इंडियन रेलवेज यानी कि भारतीय रेल जो है भारत का सबसे बड़ा एम्प्लॉयर है और ये सिर्फ भारत का ही नहीं दुनिया का एट्थ सबसे बड़ा एम्प्लॉयर है, यानी कि ये सबसे ज़्यादा लोगों को नौकरी देता है भारत में। तो इसकी जॉब जो है वो क्वांटिटी में ही नहीं क्वालिटी में भी काफ़ी अच्छी होती है। दोस्तों, कई सारे लोग रेलवे में नौकरी पाना चाहते हैं। अगर आप भी रेलवे में नौकरी पाना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। तो आज की ये वीडियो जो है रेलवे अप्रेंटिस के बारे में है। तो इस वीडियो में हम लोग रेलवे अप्रेंटिस के बारे में सब कुछ जानेंगे कि रेलवे अप्रेंटिस कौन लोग कर सकते हैं, इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, वर्क्स क्या है, ये सब सारे डिटेल्स में जानेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि इस वीडियो के कंटेंट्स क्या-क्या है। तो दोस्तों, इस वीडियो के कंटेंट्स इस प्रकार है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे इसके इंट्रोडक्शन के बारे में, फिर जानेंगे कि रेलवे अप्रेंटिस क्या होता है, फिर इसके ट्रेड्स के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी क्या-क्या है, फिर इसमें सैलरी क्या होती है, जॉब कैसा होता है, फिर आगे जानेंगे कि इसमें वैकेंसी कितनी है और अंत में हम लोग जानेंगे इसके कंक्लूजन के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इंडियन रेलवे जो है हर साल लाखों की तादाद में लोगों की बहाली करती है और ये इसीलिए भारत की सबसे बड़ी नौकरी देने वाली विभाग है और इसमें काफ़ी अच्छी जो है सैलरी मिलती है। इसके साथ साथ जो भत्ते जो है यानी कि अलाउंसेस जो है वो भी काफ़ी अच्छी मिलती है। दोस्तों, रेलवे भर्ती बोर्ड यानी कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड जो है आरआरबी, उसके द्वारा एक एग्ज़ाम होती है आरआरबी एनटीपीसी। ये हर साल ली जाती है आरआरबी के द्वारा और इस एग्ज़ाम के थ्रू आप रेलवे अप्रेंटिस में जॉब पा सकते हैं। और दोस्तों, हमारे प्लेलिस्ट है जिसको आप चेक कर सकते हैं, जिसमें रेलवे के द्वारा कई सारे एग्जाम्स, रेलवे से रिलेटेड जॉब्स के बारे में हर चीज़ के डिटेल्स में वीडियो बनाई गई है, तो इसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों, प्रेजेंट टाइम में रेलवे के अलावा कई सारी बड़ी कंपनियां जो है वो भी अप्रेंटिस प्रोग्राम चलाती है, जिसमें वो लोगों को भर्ती करके अपने काम के बारे में लोगों को ट्रेनिंग देती है और इसमें ट्रेंड होने के बाद वो उनको परमानेंटली अपने यहाँ जॉब पर रख लेते हैं। इसी प्रकार रेलवे में भी जो अप्रेंटिस की ट्रेनिंग दी जाती है उसमें कैंडिडेट्स को एग्जाम के थ्रू सेलेक्ट किया जाता है और उनको इसकी ट्रेनिंग दी जाती है और फिर ट्रेनिंग के बाद लोग इसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं, तो फिर वो फिर से जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। रेलवे भी हर साल अप्रेंटिस के तौर पर बड़ी संख्या में लोगों को भर्ती करता है और रेलवे में यह प्रशिक्षण अपने कार्य के हिसाब से अलग-अलग टाइप के अप्रेंटिस में प्रशिक्षण दिया जाता है और इस प्रशिक्षण के बाद लोग जो है इसमें जो परमानेंट जॉब पा सकते हैं। दोस्तों, रेलवे भी हर साल बड़ी संख्या में लोगों को अप्रेंटिस के तौर पे भर्ती करता है और उस अप्रेंटिसशिप में लोगों को काम और डिपार्टमेंट के हिसाब से उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है और इस ट्रेनिंग के ख़त्म होने के बाद उनको अच्छी जॉब मिल सकती है उनके डिपार्टमेंट में और लोग ये अप्रेंटिस की अप्लाई जो है टेंथ पास करने के बाद ही दे सकते हैं। दोस्तों, रेलवे जो अप्रेंटिस के लिए जो भर्ती करता है और ट्रेनिंग देता है, उसके बाद उस ट्रेनिंग के दौरान उनके जो एलिजिबिलिटी है और उनके जो स्किल्स है उनके हिसाब से आगे उनको नौकरी मिलती है। लेकिन उसके पहले स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग कंप्लीट करना होता है, उसके बाद ही उनको परमानेंट जॉब मिल सकता है। दोस्तों, रेलवे में अप्रेंटिस के दौरान लोगों को पॉकेट खर्च के लिए स्टाइपेंड दिया जाता है, जिससे स्टूडेंट्स को काफ़ी हौसला मिलता है। दोस्तों, हमने रेलवे के जो लोको पायलट के लिए भर्ती होती है एएलपी के लिए, उस पर हमने एक डिटेल्ड वीडियो बना रखी है, जिसको आप चेकआउट कर सकते हैं।
आज हर व्यक्ति अपना योग्यता के अनुसार नौकरी कर होंगे कि भारतीय रेल दुनिया की सबसे बड़ी रेल।
ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अब बात करते हैं अप्रेंटिस के ट्रेड्स के बारे में। दोस्तों, रेलवे के द्वारा कई सारी नौकरियाँ दी जाती है, उसमें से अप्रेंटिस भी एक, एक टाइप का जॉब ही है और ये जो जॉब जो है 1961 के अप्रेंटिस अधिनियम के अनुसार दी जाती है। तो इसमें जान लेते हैं कि कितने टाइप के ट्रेड्स होते हैं अप्रेंटिस में। AC mechanic, diesel mechanic, carpenter, electrical या electronics, electrician, MMW, fitter, electronic mechanic, painter, welder, इसी टाइप के ट्रेड्स इसमें होते हैं। दोस्तों, आरआरबी एनटीपीसी के थ्रू अप्रेंटिस की जॉब तो मिलती है, इसके अलावा कई सारे पोस्ट जो होते हैं आरआरबी एनटीपीसी के थ्रू मिलती है, उसके बारे में हमने एक डिटेल वीडियो बना रखी है, उसे आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं रेलवे अप्रेंटिस के लिए एलिजिबिलिटी क्या क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं एजुकेशनल एलिजिबिलिटी क्या है। तो इसमें आपको टेंथ पास होना चाहिए, जिसमें आपको 50 परसेंट से ज़्यादा मार्क्स होने चाहिए। इसके बाद हम बात करते हैं कि इसकी एज क्या होनी चाहिए। कैंडिडेट्स की एज जो है 15 से 22 साल तक होनी चाहिए और रिजर्व कैंडिडेट्स जिसमें ओबीसी, एससी, एसटी ये सारे जो है उनके लिए जो है दो साल की छूट मिलती है, यानी कि 15 से लेके 24 साल के उम्र तक जो भी है अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम आगे बात करेंगे कि रेलवे अप्रेंटिस में आपको नौकरी कैसे मिलेगी। इसके लिए आपको टेंथ के बाद आईटीआई करना होगा और आईटीआई जिस इंस्टीट्यूट से आप करेंगे उसकी जो है मान्यता प्राप्त होनी चाहिए एनसीवीटी या एससीवीटी से। दोस्तों, आईटीआई की डिग्री मिलने के बाद जब भी इसका फॉर्म निकलेगा रेलवे अप्रेंटिस का आरआरबी एनटीपीसी द्वारा, तो आपको वो फॉर्म फिलअप करना है, फिर उसके एग्जाम देने हैं और एग्जाम में अगर आपके अच्छे मार्क्स आते हैं तो रेलवे द्वारा आपको सिलेक्ट कर लिया जाएगा। दोस्तों, कई लोगों का सपना होता है कि रेलवे में कुछ अच्छे पोस्ट पे जाएं, तो स्टेशन मास्टर एक बहुत ही अच्छा पोस्ट है रेलवे द्वारा जो दिया जाता है। तो इसके ऊपर हमने एक डिटेल्ड वीडियो बना रखा है जिसको आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि अप्रेंटिस के लिए सैलरी कितनी मिलती है।
तो दोस्तों, रेलवे द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया जाता है जॉब के लिए, तो उसमें बताई जाती है कि कितनी सैलरी मिलेगी और हर बार ये सैलरी जो है सेम नहीं होती। हालांकि दोस्तों, रेलवे की स्टाइपेंड जो है अप्रेंटिस के लिए वो तो हर बार सेम नहीं होती, लेकिन वो पहले जो है इसको बता देता है कि कितनी सैलरी देगा। और इन ऑन एवरेज अगर बात की जाए पिछले जितने बार दी गई है तो ऑन एवरेज 20 से लेकर 25,000 पर मंथ आपको स्टाइपेंड मिल जाएगी। दोस्तों, अब हम बात करते हैं अप्रेंटिस के वैकेंसी के बारे में। दोस्तों, इसकी वैकेंसी जो है अलग-अलग टाइम पे निकाली जाती है, तो इसके लिए आपको रेलवे के वेबसाइट्स को चेक करना पड़ेगा और इसके लिए आप हमारे वेबसाइट को भी चेक कर सकते हैं W W W dot best fact fair dot com, या फिर आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी चेक कर सकते हैं। हम लोग इसके बारे में हमेशा बताते रहते हैं, इसकी नई नई वीडियोस आती रहती है। अभी जो है आरआरसी द्वारा वेस्टर्न रीजन के लिए 3624 पोस्ट के लिए अप्रेंटिस के लिए आया हुआ है, जिसकी लास्ट डेट जो है 26 जुलाई तक है। दोस्तों, अगर आपको नहीं पता है कि आरआरबी और आरआरसी में क्या अंतर है तो इसके ऊपर डिटेल वीडियो हमने बना रखी है, जिसको आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेक कर सकते हैं। दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आपको कोई परेशानी है या आप इसके बारे में कुछ और जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आप किसी नई टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन पे बोल सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि हमारे चैनल के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचा करे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।